आज देखिए पुराने कुर्ति से मैं क्या बनाने वाली हूं? पुराने कुर्ति हमारे पास काफी पड़ी रहती हैं और ऐसे ही हम इनका कोई यूज नहीं करते हैं तो इससे मैं आज देखिए एक अच्छा सा और्गनाइजर तैयार करने वाले हूं मैंने नीचे से बाजू स अलग-अलग हो जाएं यह इस तरीके से simple एक ही बार में इस तरीके से फट जाता है तो इसे हम उधेर लिंगे इस लाई को और इस तरीके से fold करके एक equal major में इसकी हम cutting कर लेंगे जिससे की चारो तरप से यह बराबर हो जाए तो इस तरीके से इसे हम double fold करेंगे कुर्ती को और इस तरीके से इसे हम cut कर लेंगे अभी हमने इसमें कोई major नहीं लिया हुआ है तो इस तरीके से पहले हम इसे बराबर इसकी cutting करेंगे जिस तरीके से हम एक पार्ट को cut कर रहे हैं उसी तरीके से हमने second part को भी इसी तरीके से एक equal major में cut कर लेना है और जो नीचे की sly वाली area है उसे भी हम इस तरीके से cutting करके equal बराबर कर लेंगे अब हमने ये one piece cutting किया है इसी के according हम दूसरा पीज भी इसी तरीके से cutting कर देते हैं उसे भी हम ठीक इसी तरीके से कर देंगे मतलब कि बना लेंगे इसी major में cut कर लेंगे अब हमने उन दोनों को एक major में cut किया है और उन्ही मेजर के हमने दो पीस राइस पैक के भी ले लेने है और चारों तरब से इसमें हम कर दिंगे सिलाई दोनों पीसों को मैंने इस तरीके से कट करके देखिए राइस बैक के संग रेडी कर लिया है और एक साइड से मैंने जो लंबी वाली साइड है उस साइट से मैंने इस पर सिलाई लगा दी है ये सिलाई मैंने इसले लगाई है क्योंकि मैं इस पर लगाऊंगी चैन चैन मैं किस तरीके से लगाऊंगी चैन मेरी पूरी रेडी है लगाने के लिए तो मैंने केवल क्या करना है बस इस पार्ट को इस तरीके से लेना है और सुल्टी साइट को उपर ही करते हुए इस तरीके से चैन को इसमें हमने अटैच कर देना है हम इसमें दो सिलाई रखेंगे एक सिलाई से हम इस तरीके से सिलाई रखेंगे और दूसरे में इसको हम पेस्ट कर दिंगे चाकि हमारी जो चेन है वो इधर उधर नाकिस के तो दोनुम में इसे चेन को लगा के आपको दिखा देती हूं तो मैंने देखिए इस तरीके से ये चैन को लगा करके इसके अंदर नर डाल दिया है अब इसे हम इस तरीके से लिंगे और नीचे वाली जो हमारी खुली सेट थी उसे भी हम इस तरीके से सिल दिंगे अब मैंने देखिए इसे भी सिल दिया है सिलने के बाद हमने इसे कुछ इस तरीके से फोल्ड करना है कि जो chain वाली area है वो इस तरीके से यहाँ पे आए उपर करेब हम 5 इंच सड़े 5 इंच आप उपर को छोड़ेंगे इस तरीके से मैंने 5 से 5 इंच उपर को छोड़ दिया है और इसे एक इक्वल शेप में इस तरीके से कर दिया है यह मेरा 5 इंच के करेब मैंने छोड़ दिया है उपर को और इसी तरीके से आप भी जो जहाँ पर chain वाली area है उसे हम इस तरीके से रखेंगे और अब हमने क्या करना है अब हम इसे फ़ोड़ा पीन अप कर लिंगे जिससे कि यह हमारा इधर उदर ही ले डूले ना चौकि अब हम इसकी लिंगे major अब हमने किस तरीके से इसे बनाना है वो मैं आपको दिखाती हूँ तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हम इस पै चार बाई चार इंच का एक box तयार करेंगे और उस box को हम करेंगे cut यह box हमने 4 इंच लंबा और 4 इंच चोड़ा रखना है और उसी में हम इसे cut कर देंगे इसी में रखते हुए हम इस side भी देखिए इस तरीके से हमने पहले रखा है फिर इस तरीके से हमने इसकी cutting की है तो इसी तरीके से मैं इसे रखूंगी और इस तरीके से इसे cut कर दूँगे अब हमने जैसे cut इधर किया है सेम नीचे भी हम इसी तरीके से चारो corner में cut कर लिए और cut करने के बाद आप देख सकते हैं इसका लोग कुछ इस तरीके से आएगा बस जो हमने एक बारा cut किया था उसी को रखते हुए हम चारो side से cut कर लिए अब हमने right side दोनो side हम सिलाई लग सिलाई लगाने के बाद कुछ इस तरीके से होगा और जो इसके हमने box cutting की थी उन्हें हम इस तरीके से सिलेंगे ये देखिए इस तरीके से चारो तरब से हमने ये सिल देने हैं तो चारो side जब हम इसे सिलेंगे तो ये कुछ इस तरीके से इसका look आएगा देखिए इस तरीक से मैंने इसे सुलटा किया है और आप देख सकते हैं कितना बड़े स्पेज के संग इस सपेज इसके अंदर है और यह रेडी हो चुका है इस तरीके से हमारा एक सुन्दर सा बैक बन करके रेडी हुआ है और इस बैक को आप कुछ भी कामों में ले सकते हैं आप चाहें जो हमारे side से ये निकला हुआ था न तो इसको भी हम इस तरीके से fold करके इसकी एक पट्टी टैप की बनाएंगे जिससे हम handle लगाएंगे और इस handle को हमने देखे इस तरीके से पहले हम इसे fold करेंगे और इस तरीके से हमने यहाँ पर इसे लगा करके यहाँ पर इधर से और इधर से दोनों हैंडिलों को हम इस पर लगा करके रेडी कर लेंगे और अब हम देखिए इसमें आप धेर सारे कपड़े रख करके रेडी कर सकते हैं तो मैं आपके इसमें कम से कम साताथ जोड़े से भी दस जोड़े कपड़े कम से कम आ जाएंगे और आप इसे कहीं ले जा भी सकते हैं वरना आप इसमें कपड़े स्टोर करके अपने अलमारी वगरव में इसे सेप करके जिसमें धूलना लगे इस तरीके से रख सकते हैं तो आपको ये आइडिया कैसा लगा जरूर बताना और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और सिस्क्राइब करना कमेंट करके मुझे जरूर बताना तो इस तरीके से देखिए मैंने चैन लगा करके बिल्कुल कम्प्लीट कर दिया है अब एक कितना सुंदर बैक बनके त्रेडी हुआ है वो आप खुद ही देख सकते हैं तो आइडिया जैसा भी लगा हो प्लीज लाइक करना